बिहार में कोरोना संक्रमन के रफ्तार में कमी आई है लेकिन मौतों का आकरा बढ़ी रहा है और इसे देखते हुए सीम नितिश कुमार ने फिर से एक बड़ा फैसला लिया है और लॉक्डाउन को एक सब्ता के लिए बढ़ा दिया गया है जी हाँ नितिश कुमार ने ये खुद जानकारी ट्वीट करके दी है लॉक्डाउन का अच्छा प्रभाब पढ़ा है और कोरोना संक्रमन में कमी दिख रही है अतब बिहार में 25 मई के आगे एक सब्ता के लिए अर्थात 1 जून 2021 तक लॉक्डाउन जारी रखने का निर्णा लिए गया है आपको बता दे कि इससे पहले दो बार लॉक्डाउन लगया जा चुका था पांच मई से पंद्रा मई तक और 15 मई से पचीस मई तक और अब पचीस मई से एक जून तक के लिए इसे बढ़ा दिया गया है देखने वाली बात यह होगी कि जो यह लॉक्डाउन है कितना कारगर होता है क्या जो कोर्णा का स्थंक्रमन का दर है वो और भी नीचे गिरता है और मौतों के आकरों में कमी आती है या नहीं